कोरोना संक्रमण ने जहां देश भर में अपना कहर मचा रखा है, वहीं अब कोरोना का असर त्योहारों पर भी पड़ने लगा है। आपको बता दें कि इस बार होली पर्व लोगों को अपने घर पर ही मनाना होगा। ऐसा फैसला कोरोना संक्रमण के बढ़ते केसों को लेकर लिया जाना बताया जा रहा है। सार्वजनिक जगहों पर होली समेत दूसरे आयोजन मनाने पर भी रोक रहेगी। बता दें कि देश भर में कोरोना की दूसरी लहर के कहर के चलते होली के रंग में भी भंग पड़ता दिखाई दे रहा है। दिल्ली, मुंबई, उत्तर प्रदेश समेत कई राज्यों और शहरों में प्रशासन ने होली को लेकर गाइडलाइंस जारी कर दी है। ऐसे में त्योहार मनाने के साथ ही इन गाइडलाइंस का ध्यान भी रखना होगा। दिल्ली सरकार ने मंगलवार को आदेश दिया कि सार्वजनिक जगहों पर होली समेत दूसरे आयोजन मनाने पर रोक रहेगी। डीडीएमए ने अपने आदेश में कहा कि दिल्ली में कोरोना के केसों में लगातार वृद्धि हो रही है और सार्वजनिक जगहों पर उत्सव मनाने के लिए लोगों के जमा होने से कोरोना के फैलाव का खतरा बढ़ जाएगा। ऐसे में ये फैसला लिया जा रहा है कि सार्वजनिक जगहों पर होली समेत दूसरे आयोजन मनाने पर रोक रहेगी। डीडीएमए ने जिला प्रशासन, पुलिस और संबंधित अथॉरिटी को सख्त निर्देश जारी करते हुए कहा है कि कोरोना के बढ़ते खतरे को देखते हुए सार्वजनिक जगहों पर उत्सव मनाने के लिए लोगों को जमा नहीं होने दिया जाए। इसके साथ ही स्क्रीनिंग, टेस्टिंग, isolation और सर्विलेंस के नियमों का सख्ती से पालन करने के आदेश जारी किए हैं। यही नहीं, नवरात्रि और शबे बारात जैसे पर्वों को भी सार्वजनिक तौर पर नहीं मनाने की हिदायत दी गई है। इसके अलावा बीएमसी ने भी मुंबई में सार्वजनिक तौर पर होली मनाने पर रोक का आदेश दिया है। बीएमसी ने मंगलवार को घोषणा की कि 28 और 29 मार्च को निजी एवं सार्वजनिक स्थानों पर होली मनाने की अनुमति नहीं होगी। बीएमसी की ओर से जारी सर्कुलर में कहा गया कि उल्लंघनकर्ताओं पर महामारी रोग अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे और आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत कार्रवाई की जाएगी। इससे पहले उत्तर प्रदेश सरकार ने भी सोमवार को ही होली से जुड़ी गाइडलाइंस जारी की थी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में हुई मीटिंग के बाद फैसला लिया गया था कि सार्वजनिक स्थानों पर होली खेलने पर रोक रहेगी। मुख्यमंत्री ने कहा था कि पर्व और त्योहारों पर कोई रोक नहीं है, लेकिन कोविड संक्रमण को देखते हुए लोगों को जागरूक किया जाए। बिना स्थानीय प्रशासन की पूर्वानुमति के कोई भी जुलूस तथा कार्यक्रम या सार्वजनिक समारोह आयोजित न किए जाएं। इन आयोजनों में हाई रिस्क कैटेगरी जैसे 10 वर्ष की उम्र से कम के बच्चों, 60 वर्ष से अधिक के वृद्धजन और एक से अधिक गंभीर बीमारी से ग्रसित व्यक्तियों आदि को शामिल होने से बचाया जाए। इसके अलावा संक्रमण फैलने की रफ्तार कम न होने से मध्य प्रदेश और गुजरात सरकार ने त्योहार के लिए गाइडलाइंस जारी की हैं। इसके तहत भीड़ में होली खेलने पर रोक रहेगी। मध्य प्रदेश सरकार ने हर रविवार को लॉकडाउन लगाने का फैसला लिया है। होलिका दहन रविवार को ही होने की वजह से वैसे भी लॉकडाउन लगा रहेगा। वहीं केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ में भी होली पर सार्वजनिक समारोह नहीं किए जाएंगे।
प्रशासन के मुताबिक क्लब, होटल, रेस्टोरेंट को होली के लिए किसी भी तरह के प्रोग्राम करने की अनुमति नहीं होगी। चंडीगढ़ भी उन शहरों में से एक रहा है जहां कोरोना के ज्यादा मामले मिल रहे हैं। उप मुख्यमंत्री नितिन पटेल ने बताया कि कम संख्या में लोग होली जला सकेंगे, पर पब्लिक प्लेस पर रंग खेलने की इजाजत नहीं है। मुख्यमंत्री के साथ हुई कोर कमेटी की बैठक में ये फैसले लिए गए। वहीं उप मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना के संक्रमण को देखते हुए लोग होली ना खेलें। होलिका दहन में भी नियमों का पालन करना जरूरी है। नियमों की अनदेखी करने वालों के खिलाफ पुलिस कार्रवाई की जाएगी।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।